नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel stock news by RB में। मैंने आपको 100 परसेंट बोला था ये होगा और वो हुआ है, वो स्टार्ट हो गया है वो प्रोसेस। ये क्यों कहा था मैंने, मेरे को रीजन पता है, ये मैं आपको खबर पूरी बताऊंगा डिटेल में, वीडियो पे बने रहिएगा अंत तक। वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। स्लोली होगा, धीरे धीरे होगा, अगले छह महीने बहुत सही रहने वाले हैं। छह महीने में आपको सारा खेल समझ में आ जाएगा। देखिए, जब भी कोई दो मेन आपको रीजन बताऊंगा, दोनों अंत तक देखेंगे वीडियो तो आपको पूरा समझ में आएगा। देखिए, पहला रीजन तो आपको मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाता हूं दिसंबर तक का। मैंने कहा कि थोड़ा थोड़ा करके अब क्या होगा, डीआईएस मतलब म्यूचुअल फंड धीरे धीरे माल उठाएंगे, एफआईएस थोड़ा बेचेंगे, वो तो ऑब्वियस ही बात है। 1.2% इन्होंने बहुत टाइम पे बेचा, 0.6% के अराउंड पिछले क्वार्टर में बेचा है। बट एफआईएस का बेचना बंद होगा, एफआईएस का बेचना बंद हुआ और 0.2% बढ़ाया भी है शेयर होल्डिंग। और ये धीरे धीरे इस क्वार्टर में आप देखिएगा, रिजल्ट आने के बाद आपको इसकी शेयर होल्डिंग आपको आने वाले छह महीने के अंदर करीबन 17% के अराउंड दिखाई देगी। क्यों कह रहा हूं मैं ये रीजन, मेरा रीजन है कहने का, क्योंकि आप समझ में आ रहा है म्यूचुअल फंड्स को, क्योंकि म्यूचुअल फंड्स को क्या होता है, छह महीने साल में चेंज करते रहना पड़ता है ताकि प्रॉफिटेबिलिटी बुक करते रहे। अब प्रॉफिटेबिलिटी बुक हो चुकी है, नीचे वाले लेवल पे ही आ चुका है, धीरे धीरे चालीस चालीस पचास पचास परसेंट की अब आपको डिलीवरी धीरे धीरे थोड़ी थोड़ी ऐसे दिखेगी कि लोग उठाने शुरू कर रहे हैं माल। और तीन फरवरी का दिन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, वैसे भी मैं कह रहा हूँ वो इंपॉर्टेंट है, पर आने वाले छह महीने बहुत इंपॉर्टेंट अगर मेरे से कोई पूछे तो। इन छह महीने में बहुत बड़ा खेल बदलेगा। म्यूचुअल फंड माल उठाएंगे, नॉर्मल लोगों की शेयर होल्डिंग धीरे धीरे कम होगी, एफआईएस मार्केट में दोबारा आएंगे इसके लिए। आप देखिएगा ये खेल स्टार्ट हो चुका है। मैं यही बता रहा था आपको, म्यूचुअल फंड माल बेच रहे थे, आपको पता है डेढ़ दो परसेंट माल बेच चुके थे पिछले छह महीने में, बट वो खत्म होना था। दो हजार रुपए का स्टॉक है, अब वो माल तो उठाएंगे लोअर रेट पे। तो ध्यान रखिए, पेशेंस बहुत जरूरी है शेयर मार्केट में। आप पांच साल का प्रोस्पेक्टिव लेकर चल रहे हो तो इससे अच्छा स्टॉक नहीं है, तो स्टडी जरूर कीजिएगा, एटलीस्ट खरीदे ना खरीदे स्टडी जरूर कीजिए।